दोस्तों, यदि आप अपने घर पर सीढ़ी बनाने का काम कर रहे हैं या फिर करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अगर आप देख लेते हैं तो आप यह वीडियो ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको सारी नॉलेज देने वाले हैं। तो चलिए सीढ़ी के बारे में हम बात शुरू करते हैं, लेकिन इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जब आप सीढ़ी बना रहे होते हैं तो यह डिसाइड करना होता है कि हमें कितने इंच का स्टेप बनाना है। तो मैं आपको बता दूँ कि एक स्टेप की जो ऊंचाई होती है उसे हम राइजर बोलते हैं और इस स्टेप की चौड़ाई जिस पर हम पैर रखते उसे ट्रेड कहते हैं। अब यदि हम सीधी को दो भागों में बनाते हैं और हाइट 10 फीट की है तो इसमें हमें कम से कम कितनी जगह लगेगी उसके लिए भी हमें यह देखना है कि जो हम राइजर बनाएंगे वह 8 इंच से ऊंचा नहीं कर सकते और जो ट्रेड बनाएंगे वह 10 इंच से छोटा नहीं कर सकते। तो 10 और 8 के हिसाब से ही मैं आपका यहाँ पर बता देता हूँ कि हमें कितनी जगह लगेगी। इसके लिए सबसे पहले हमें 10 फीट को इंच में बदलना होगा। तो हम देखते हैं कि 120 इंच आता है। अब 120 इंच में हमें राइजर का भाग करना होगा, यानी कि 8 इंच का राइजर हम बना रहे हैं। तो अब हमें यहाँ पर 7 फीट को इंच में बदलना होगा तो चौरासी इंच आएगा। अब चौरासी इंच में हमें 8 का भाग करना पड़ेगा तो 10.5 निकल कर आएगा। इसका मतलब यह होगा कि 7 फीट तक की हाइट में हमारे 10 स्टेप बनेंगे और 5 इंच की स्लेब पड़ जाएगी। उसके बाद आपको एक सूत्र अपनाना है, वह सूत्र है राइजर माइनस एक बराबर ट्रेड। तो यहाँ पर हम इस सूत्र में संख्या रखते हैं, तो राइजर यानी स्टेप यहाँ पर 10 बन रहे हैं, तो 10 माइनस एक करेंगे तो बराबर आएगा 9। तो इस सूत्र के मुताबिक राइजर 10 बन रहे हैं और ट्रेड हमारे 9 बन रहे हैं। अब लंबाई की जगह निकालने के लिए 9 का गुणा 10 में करेंगे तो 90 इंच आएगा। इसका मतलब यह होगा कि लंबाई में हमें 90 इंच की जगह अब 90 इंच को यदि हम फिट में बदल कर देखें तो 7.5 फिट आएगा। इसका मतलब यह हुआ कि 7.5 फिट की जगह स्टेप बनाने में चाहिए और 3 फिट का प्लेटफॉर्म जोड़ दिया जाएगा तो 10.5 फिट हो जाएगा और चौड़ाई की जगह कम से कम 7 फीट होनी चाहिए। यदि आपके घर पर इतनी जगह है तो आपकी सीढ़ी आसानी से बन जाएगी। तो दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और लास्ट में इस चैनल को सब्सक्राइब।